Hello Prices, Welcome to my channel, Rain Tarot, I hope you are doing good यह आपकी ऑक्तूबर मन की रीडिंग है रिकार्डिंग यूर परसन्स करन्ट फीलिंग आपके परसन्स की करन्ट फीलिंग के हवाले से यह रीडिंग होगी जो कि एक जैनल्र रीडिंग होगी आप से resonate कर भी सकती है और नभी कर सकती है आप सिर्फ उन messages को consider करें जो आप से resonate करते हैं और बाकी को छोड़ दें इसके इलावा अगर आप में चानल में नहीं हैं तो इसको subscribe करें So let's start your reading Pisces दिखते हैं कि आपकी person के हवाले से क्या messages आते हैं Currently आपकी person की क्या energy है Pisces So let's see Nine of Pentacles Page of Pentacles Yellow yellow Maybe yellow color is prominent for you Page of Cups Seven of Swords Pisces Six of Pentacles Okay one more card Six of Pentacles Underneath आपके पास है Eight of Pentacles आपके person जहें वो इस time amendment चाहते हैं Fixing चाहते हैं जो भी आपके relationship में हुआ उसके हवाले से वो fixing चाहते हैं और हो सकता है amendment और चीजों को happy family emotional fulfillment चाहते हैं आपके person और इसको fix करना चाहते हैं अगर कोई family issue था आपके person को भी involved करके आपको involve करके और family को भी शायद इसमें family भी involved है तो इसमें अब इसमें fixing चाहते हैं आपके person दो के वो जो अपनी अगर आपसे वो दूर है दो के वो अपनी life को बहुत अच्छा spend कर रहे हैं वो financially sufficient है और अपने आपको एक luxury life में उन्होंने रखावा है single जो life है इस वक्त उनकी वो abundant है और लेकिन वो आपके साथ दुबार से reconcile करना चाहते हैं जरूर नहीं है कि apology हो वो अब चाहते हैं कि चीजों को resolve हो जाना चाहिए अब उनकी तरफ से भी आपको एक ऐसा gesture मिल सकता है कि वो चाहते हैं कि चीज़े resolve हो जाएं और वो चाहते हैं कि चीज़ें जैसे like ठीक हो जाएं और उनकी तरफ से कोई fight like अगर आप इस वक्त उनके पास जाके बात करेंगे तो वो जहें बिल्कुल भी कोई fight नहीं करेंगे आपसे वो आपके सीजों को resolve करने के mood में होंगे और यह एक apology भी हो सकती कि वो चाहते हैं apology करना या फिर वो चाहते हैं दुबारे से relationship को बिल्ड करना तो यह एक news आ सकती है उनकी तरफ से उनकी साइट से आपको ऐसा gesture मिल सकता है कि वो चाहते हैं इस relationship को आगे बढ़ाना लेकिन अभी भी कुछ ऐसी चीज़े हैं जो hidden है और आपके इल्म में नहीं हैं उनके हवाले से वो behind the scene उनकी कुछ strategies हैं वो behind the scene चल रही हैं और आपको आप उस हवाले से बहुत दो confused हैं तो हो सकता है वो कुछ ऐसे strategies कर रहे हूं इस relationship को build up करने के लिए दुबारा जिसमें जो के आप से hidden है और इस वक्त वो हो सकता है वो इस वक्त चारिटी में बहुत ज़्यादा involved हो सकता है secret charity करते हो और give and take like इस वक्त वो secretly यही सोच रहे हैं कि वो give and take के लिए ready हैं और या फिर वो behind the scene कुछ ऐसी चीज़े कर रहे हैं चीज़े को balance करने की कोशिश कर रहे हैं और इसका आपको इल्म नहीं है behind the scene वो amendment करना चाते हैं कुछ चीज़ों को fix करना चाते है behind the scene और इसका आपको आपके इल्म में लाए बगएर वही करना चाते हैं पहले हो सकता है कि वो चीज़े को बैलन्स रखना चाहते हैं दो लोगों के दरम्यान या तो या फिर आप और फैमिली के दरम्यान चीज़ों को बैलन्स रखने के लिए वो बहाइंड एसीन कुछ स्ट्राटीजी कर रहे हैं ताकि चीज़ें बहतर हो सके लाइफ में इस करते हो पहले लेकिन हो सकता है अब उनकी तरफ से ऐसा जेस्टर आ रहा होगा आपके पास के वो आपको लगे के वो अब जो है इस इन चीज़ों को बैलन्स करना चाहते हैं लेकिन करेंटली वो एक अच्छी पोजीशन में है और उनके अंदर एक हैपिनस है जो के उनको ए एक सैटिस्ट्रेक्शन दे रही है और हो सकता है उन्होंने कुछ ऐसी चीज़ें बहाइंड असी स्ट्राटेजी अब की हो अब वो इस इस काबिल हो गए हो कि अब जो है वो आपको एक कमिटमेंट दे सकते हैं अब जो है वो एक आफर कर सकते हैं गर नया परसन है कोई तो हो सकता है उन्होंने सीक्रेट रखा वाओ इस लव को अपने साथ और लेकिन वो इनसाइड वो जो आपको आपके लिए बहुत ज़्यादा प्यार महबत रखते हों लेकिन अब पहले वो अपने आपको इस काबिल नहीं समझते होंगे पहले वो बहुत अब अधर खाट कर होंगे अपने finances को या अपनी family को मराने के लिए आपके लिए तो अब जो है वो finally situation हो गई हो के उनकी family की तरफ से भी के अब रेडी है इस relationship को एक नया रंग देने के लिए आपकी person की reading वो ready है इस वक्त और self-sufficient भी है और एक अच्छी feelings है उनके अंदर वो behind the scene को ऐसी strategies करें ताके आप उनके आप दोने के दरम्यान चीज़ें फिक्स हो सकें और relationship में बैलन्स हो सकें आपके reading for the month of October if it's a relationship please like me confirm in a comment below like में वीडियो सब्सक्राब में चानल खर्षक्ण